Triggered Insaan, लाइव इंसान, अब लेकर आ चुका है गेमिंग इंसान। जी हाँ एक नई सीरीज आई है गेमिंग इंसान की, जिस पे नजर आ रही हैं पूरे शो पर राज करते हुए निश्चय मल्हन, यानी कि अभिषेक मल्हन के बड़े भाई Triggered Insaan. और सिर्फ ये उस शो में ही राज नहीं कर रहे, बल्कि अमेजॉन मिनी टीवी पर भी कर रहे हैं, एमएक्स प्लेयर पर भी कर रहे हैं, क्योंकि 12 घंटे भी पूरे नहीं हुए और ये शो ट्रेंडिंग में आ गया। जी हाँ, ऑल द एपिसोड्स इतने ज़्यादा एक्साइटिंग फैंस को लगे कि वो बिंज वॉच करने लगे। जी हाँ, सारे एपिसोड एक साथ आ गए और लोगों ने बिंज वॉच करना उसे शुरू किया और ये शो इतना ज़्यादा फैंस को पसंद आया। वेल, Triggered को तो ऑब्वियसली यूट्यूब से इतना प्यार मिलता है, सोशल मीडिया से इतना प्यार मिलता है और वो शो लेकर आए तो फैंस कैसे ना प्यार दे दे। और ये बहुत ही स्पेशल रहा है हर एक Triggered Insaan फैंस के लिए, लेकिन इसे और स्पेशल बनते हुए तब देखा गया जो सोशल मीडिया पर यह चर्चा होने लगी कि Elvish Yadav का शो ट्रेंडिंग में ज़रूर है, लेकिन वो निश्चय को बीट नहीं कर पाया। जी हाँ, Elvish भले ही खुद को बहुत सुपर हीरो मान ले इस सोशल मीडिया इंडस्ट्री का, लेकिन 12 घंटों में आकर जिस तरह वो राज करते हुए नजर आ रहे हैं निश्चय मल्हन अपने शो गेमिंग इंसान के साथ, ये कोई भी बीट नहीं कर सकता है। ऐसे में यहाँ पर बहुत सोशल मीडिया पर टॉन्टबाजी, रोस्टिंग चल रही है कि देखो Elvish, इसे कहते हैं असल पॉपुलैरिटी, असली प्यार ऑडियंस का, सिर्फ अंधाधुन प्यार नहीं, वो प्यार जो जेन्युइनली एक इंसान या उसकी अच्छी चीज़ों से है, उसके काम से किया जाता है। अब ऐसे में यहाँ पर Triggered Insaan तो देखा जाए तो कल से ही पूरी सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। क्यों भाई? क्योंकि पहले तो वो अपना शो लेकर आए गेमिंग इंसान, जो आते ही हिट हो गया। तो वहीं बहुत ही पुरानी हिंट देते देते जो मिस्ट्री वो क्रिएट कर रहे थे वो एक्चुअल में देखने को मिल गई। अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, एक्चुअली फियांसे के साथ, रुचिका राठौर के साथ वो YouTube video, first official YouTube video share करते हुए नजर आए, जहां पर दोनों के बीच की बॉन्डिंग स्पेशली देखी जा सकती थी, एक दूसरे के लिए केयर, प्यार देखा जा सकता था और उससे कई ज़्यादा एक दूसरे के लिए दोस्ती और रिस्पेक्ट भी। और ये चीज़ देखकर फैंस को बहुत खुशी हुई। फैंस ये चीज़ तो पहले से जानते ही थे, बार बार इस बारे में चर्चा सोशल मीडिया पर हुआ ही करती थी कि Triggered यहाँ पर है तो देखो वहाँ पर बाल नज़र आ रहे हैं तो रुचिका होगी, जूते नज़र आ रहे हैं तो रुचिका होगी, और इसका मजाक भी निश्चय बनाते हुए अपने चैनल पर नज़र आए थे, उस वीडियो में नज़र आए थे। लेकिन अब ऑफिशियली यूट्यूब वीडियो पर लाकर उन्होंने सब कुछ क्लियर कर दिया है कि रुचिका के साथ अपनी ज़िंदगी को वो इस मुकाम पर लेकर आ चुके हैं जहां वो अपनी पार्टनर के तौर पर उन्हें इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन फैंस के पास अभी भी एक मिस्ट्री बाकी है जो सॉल्व होना बाकी है, और वो है शादी की डेट। जी हाँ, रोका हो चुका है, लेकिन शादी भी उम्मीद थी कि इस साल हो जाएगी और फैंस को अभी भी है कि दिसंबर तक हो जाएगी, लेकिन वो एक्चुअल में कब होती है ये तो देखना आने वाले वक्त में ही होगा। वेल, अराउंड थर्टी इयर्स होने वाले हैं इस साल नवंबर में निश्चय, और रुचिका की एज अभी ट्वेंटी फोर है। तो शायद हो सकता है इस छह साल के गैप की वजह से शादी थोड़ा डिले हो जाए। क्या कहेंगे इस बारे में आप सभी कमेंट करके मैं ज़रूर लेके बताएगा। वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाए।